हाँ जी, तो चलिए फिर शुरू करते हैं एक नए कहानी के धार। और आज हम लोग जो सीखेंगे उसमें जो होगा आपके पास एक बेसिक जो एक फंडामेंटल कंसेप्ट हम लोग सीखेंगे वो होगा आपका फिनॉल के बारे में। पहले हम जानेंगे कि फिनॉल होता क्या है, फिर ये काम कैसे करता है, ठीक है, उसका बेसिक तरीका क्या होता है, किस तरह से ये मॉलिक्यूल्स जनरल तरीके पर इसका हम नेमिंग करते हैं। आज हम लोग इन सारे प्रॉपर्टी को एक एक करके एक एक करके सीखने की कोशिश की जाएगी और जानेंगे कि आखिर ये कोई भी मॉलिक्यूल्स जो होता है, जो मान लीजिए कि ये फिनॉल अगर हम किसी को कहते हैं तो फिनॉल कहने का क्या बेसिक तरीका होता है कि हम किस स्ट्रक्चर को हम आसानी से फिनॉल कह सकते हैं। क्योंकि हमने पहले भी कहा कि अगर हम फिनॉल का परिभाषा पूछे कि व्हाट इज फिनॉल, ठीक है, अगर कोई आपसे पूछा जाए कि फिनॉल किसे कहते हैं तो फिनॉल का अगर जनरल फॉर्मूला आपसे पूछा जाए तो आप सीधा यही कहेंगे कि फिनॉल एक ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं कि जहां पे एक हाई, जहां जो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन होते हैं, ठीक है, तो जो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन होते हैं वहां पे एक हाइड्रोक्सी ग्रुप का डेरिवेटिव होता है। तो अगर पूछा जाए कि what do you mean by phenol, तो कहते हैं कि phenol is the derivative of क्या चीज, phenol is the derivative of hydroxy group, यानी aromatic hydroxy group in which one और मोर देन वन या more than one hydroxy group attach to the क्या चीज, directly attach to the aromatic ring, ठीक है। क्या होती है फिनॉल? तो फिनॉल के बारे में सीधा परिभाषा होता है कि फिनॉल, अब ठीक है सुकन्या, बिल्कुल क्लियर दिख रहा है ना, ब्लर या किस तरह कोई दिक्कत नहीं है ना? क्या गया मेरा ये? Very good, thank you, thank you, thank you Ragini, thank you Sukanya. हाँ, तो हमने क्या कहा कि फिनॉल होता क्या है? फिनॉल सीधी सी बात होती है कि फिनॉल किसी भी स्ट्रक्चर का वह फॉर्म होता है कि मतलब कि मान लीजिए कि अगर कोई भी मेरे पास एक स्ट्रक्चर लगा हुआ है और उस स्ट्रक्चर में क्या हो, कोई भी एक स्ट्रक्चर लगा है और वह एक हाइड्रोक्सी ग्रुप का डेरिवेटिव होता है जो एरोमेटिक रिंग के पास जुड़ा होता है, और उसमें जो स्ट्रक्चर होते हैं, जो हाइड्रोक्सी ग्रुप होते हैं, उसमें एक या एक से अधिक हाइड्रोक्सी ग्रुप जो होते हैं वो डायरेक्टली आकर किसे जुड़ा रहता है, एरोमेटिक रिंग से जुड़ा रहता है, तो उसको हम लोग कहते हैं फिनॉल।
तभी हमने कहा कि अगर मान लो कि मेरे पास एक स्ट्रक्चर ऐसे मिले, यहाँ पे सामने स्ट्रक्चर आपको दिखा हुआ है, आप देखोगे यहाँ OH जो है वो डायरेक्ट रूप से एरोमेटिक रिंग से जुड़ा हुआ है, यहाँ OH जो है वो डायरेक्ट रूप से एरोमेटिक रिंग से जुड़ा हुआ है, यहाँ पर OH डायरेक्ट रूप से एरोमेटिक रिंग से जो होता है वह जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो हर स्ट्रक्चर में जो है एरोमेटिक रिंग से जो है स्ट्रक्चर डायरेक्ट रूप से अटैच्ड होता है। इस बात को आप ध्यान रखेंगे हमेशा। ठीक है, अभी जो ये एरोमेटिक रिंग से जुड़ा है, हमने कहा कि अगर मान लो कि मेरे पास एक स्ट्रक्चर ऐसा हो, ठीक है, और यहाँ CH2 और OH हो, तो इसे हम कभी भी फिनॉल की कैटेगरी में नहीं रखते हैं, क्योंकि यहाँ पे OH जो है वो डायरेक्ट रूप से इसके साथ जुड़ा नहीं, मतलब एरोमेटिक रिंग से जुड़ा हुआ नहीं होता है। ठीक है, तो स्ट्रक्चर पर आप गौर कर, गौर करेंगे। अब जरूरी नहीं हो कि वो फर्स्ट कार्बन के साथ ही जुड़ा हो, सेकंड कार्बन भी वहां हो सकता है, थर्ड कार्बन भी हो सकता है, फोर्थ कार्बन भी हो सकता है, ये डिपेंड करता है कि कौन-कौन से लोकेशन वहां पर स्थित है। ठीक है, लेकिन एरोमेटिक रिंग से डायरेक्ट रूप से जुड़ा हुआ होना चाहिए। अब इसमें जो होते हैं संख्या फिक्स नहीं होता है, कभी एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, जरूरी नहीं होगा कि उसमें कितने नंबर ऑफ OH ग्रुप जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो अगर कोई फिनॉल का परिभाषा पूछे तो सीधे आप कहना कि फिनॉल क्या होता है, एक हाइड्रोक्सी ग्रुप का एक डेरिवेटिव होता है जहां पर OH ग्रुप किसी किसी भी एरोमेटिक रिंग से संतृप्त हाइड्रोकार्बन से वो डायरेक्ट रूप से जुड़ा हुआ रहता है, फिनॉल कहलाता है। ठीक है, चलिए अब हम यहाँ पे जो स्ट्रक्चर आपको दिख दिया है, अब इसका हम एक एक करके पहले हम नाम जानते हैं। देखिए अगर ये स्ट्रक्चर है तो इसको हम लोग कहते हैं फिनॉल। देखो यही है फिनॉल। अगर पूछोगे कि सर ये तो बेंजीन है, ये क्या है, एक बेंजीन है, और ये क्या है, यहाँ पर हाइड्रोक्सी ग्रुप है, तो अगर इसका जनरल नाम पूछेंगे तो क्या लिखेंगे, तो लिखेंगे हाइड्रोक्सी बेंजीन। जब हम आगे पढ़ेंगे, जब आईयूपीएसी नेम में आएंगे तो कहेंगे कि इसका नाम क्या होगा, हाइड्रोक्सी बेंजीन, क्योंकि हाइड्रोजन के साथ ऑक्सीजन लगा, हाइड्रोक्सी, एक बेंजीन स्ट्रक्चर, हाइड्रोक्सी बेंजीन। ठीक है, लेकिन इसका जब हम लोग लोकल नाम पढ़ते हैं तो कहलाता है फिनॉल। अब ये जो नीचे आपको दिख रहा है दो ग्रुप, ध्यान रखेंगे, जिसे हम लोग डाई हाइड्रोक्सी बेंजीन कहते हैं। आगे हम इसका आईयूपीएसी NOMENCLATURE में आपको बताएंगे कि इसको हम लोग कहते हैं डाई हाइड्रोक्सी बेंजीन। ये डाई हाइड्रोक्सी बेंजीन एक्चुअल में जो मार्केट नाम है, ध्यान रखेंगे, आज हम मार्केट फिनॉल बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको हम जो जनरली दो हाइड्रोक्सी ग्रुप है तो इसको हम जो हाइड्रोक्सी बेंजीन कहते हैं, इसी बेंजीन का जो मार्केट नाम होता है उससे हम लोग कहते हैं कैटिकॉल। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत, जिस तरह से आपको याद करना याद कर लेना, इसका जो कॉमन नाम होता है उसको हम लोग कहते हैं कैटिकॉल। ठीक है, क्योंकि आपके एग्जामों में डायरेक्ट नाम यही आता है, कैटिकॉल नाम देकर किया जाता है। ठीक है, तो इसका नाम होता है कैटिकॉल। ठीक है, अब देखो ये तो स्ट्रक्चर हमको मिल गया। अगर यहाँ पे तीन OH ग्रुप है तो तीन OH को हम लोग कहते हैं ट्राई हाइड्रोक्सी बेंजीन। नाम क्या होता है इसको? तीन OH ग्रुप हो तो इसको हम लोग कहते हैं ट्राई हाइड्रोक्सी बेंजीन। जो इसका हम आगे पढ़कर आईयूपीएसी नाम सीखेंगे तो कहेंगे इसको हम लोग कहेंगे डाई हाइड्रोक्सी बेंजीन और इसे कहते हैं हम लोग ट्राई हाइड्रोक्सी बेंजीन। लेकिन हमें आईयूपीएसी नहीं, अभी हम जनरल नाम आपको बता रहे हैं, तो इसका जो कॉमन नाम होता है इसको हम लोग कहते हैं पायरागैलोल। तो ये कई बार एग्जाम में पूछा गया, इसको हम लोग कहते हैं पायरोगैलोल। आप मार्क कर लेना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है। पैरागैलोल इसका कॉमन नेम है, इसका नाम कैटिकॉल है, क्योंकि कई बार जब आप एग्जाम देने बैठते हो तो पूछता है कि कैटिकॉल का स्ट्रक्चर बनाओ, और कैटिकॉल हमें दिमाग से निकल जाता है और कैटिकॉल सबसे इंपॉर्टेंट होता है। वही कहता डाईहाइड्रोक्सी बेंजीन बनाओ, फट से बना देंगे। फिनॉल बनाओ, बना देंगे। पैरागैलोल बनाओ, पैरागैलोल दिमाग से गया, पैरागैलोल तो सुना ही नाम नहीं है, सर जी तो पढ़ा ही नहीं है, कर दिया हमारे साथ बेवफाई, सबको पढ़ाए मेरे साथ तो बेवफाई करके चले गए, पढ़ाए तो है नहीं। बेवफाई का मतलब यहाँ गलत नहीं है, यहाँ पर स्ट्रक्चर की बात होती है, ठीक है। मैंने पूरी बातें ना बताना मतलब बेवफाई करना आज के जमाने का शब्द है, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर हो गया, ठीक। अब ये पैरागैलोल के बाद जो नीचे के स्ट्रक्चर आपको मिला, अब नीचे जो स्ट्रक्चर आपको मिला ये है सी एच थ्री, यहाँ है ओ एच, ठीक है, ये है सी एच थ्री और यहाँ क्या है ओ एच। अब ऐसे स्ट्रक्चर को जब आप आगे हम लोग पढ़ेंगे, जब इसका NOMENCLATURE करते हैं तो जनरल तौर पे, ठीक है, अगर इसे कहोगे कि वन मेथिल है, यहाँ हाइड्रोक्सी है, फिर यहाँ बेंजीन है, हम आईयूपीएसी NOMENCLATURE आपको सिखाएंगे। हाँ सही बात है सुकन्या, बहुत दिन के बाद आज हंस रही हो ना भाई, सही बात है भाई। टीचर अब भाई बेवफाई किसे कहते हैं, लड़की से लड़के ने कुछ नहीं बताया, कह दिया ना हमको धोखा दिया, तू तो मेरे बताया ही नहीं। तो बात यही हुआ ना, हम टीचर का यही होता है, आधा पढ़ाते हैं आधा गायब कर देते हैं, तो वही स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो ये जो स्ट्रक्चर अगर आपको मिलते हैं तो इसको हम लोग कहते हैं, ध्यान रखेंगे इसका कॉमन नाम जो होता है उसको हम लोग कहते हैं क्रिसोल। क्या होता है ये? क्रीसोल, ठीक है। तो टर्म मिला, लास्ट में सब में ओ एल है, ऑल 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 और ऑल। ये हुआ फिनॉल, एक OH, दो OH हुआ कैटिकॉल, अगर तीन OH होता है पायरागाइलॉल, और एक मिथेन के साथ एक OH हुआ तो इसे हम लोग कहते हैं क्रीसोल, ठीक है। हम गलत जल्दी नहीं बोलते हैं सुकन्या, लोगों को बात भले गलत समझ में आ जाता है, ठीक। अब इसके बाद हम आते हैं मुद्दे पर, इसके दूसरे भाग में हम चलते हैं, इसके सेकंड पार्ट में। अब एक बच्चा हमसे पूछा, ठीक है, एक दिन एकदम से बच्चा पूछा कि सर ये बताइए, आपकी बात तो हमें समझ में आ गया कि एक स्ट्रक्चर जो है वह क्रिसोल हुआ, ठीक, लेकिन अगर एक स्ट्रक्चर मेरे एग्जाम में इस तरह का पूछ दे और फिर बोले कि इसका आईयूपीएसी नाम बताओ, ठीक है, ऐसा मान लो कि अगर सुजाता जैसा स्टूडेंट मिल जाए, तब उस स्थिति में क्या होगा कि तब ऐसे पूछेंगे ना कि चलो भैया आप ऐसे स्ट्रक्चर का आप आईयूपीएसी नेम बताइए कि इसका आईयूपीएसी नेम क्या होगा। हम कि देखो परेशान मत हो, ठीक है। या ऐसा स्ट्रक्चर आपको मिल जाए जहां पे ये सी एच थ्री है और यहां ओ एच हो, या स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का मिल जाए, फिर स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का मिल जाए। आपके पास तुम वैरायटी ऑफ स्ट्रक्चर डाल दी है। चलो एक तो हमको पहले से यहां मिला हुआ है, हम हर जगह पर वैरायटी बना दिए, ठीक है। हाँ सही बात है, सही सुकन्या पकड़ी हो, सुजाता ऐसे स्टूडेंट मिल जाए तब तो फिर तो हो गया कल्याण। आज बता मत देना जाकर, तो फिर तो मेरा खैर नहीं, ठीक है। अब मान लो कि इस तरह की जब स्ट्रक्चर आपको मिले तो क्या आपके पास कोई एक कॉमन चीजें मिलेगी? तो याद रखेंगे, देखो अगर इस तरह की लोकेशन आपको दिखाई दे, आप पहले काम करना इसका नेमिंग करना। नेमिंग करोगे हाइड्रोक्सी को सबसे पहले आप एक नंबर दोगे, तो अगर आप यहां देखोगे तो एक दो, यहां देखोगे एक दो तीन, इसे देखोगे एक दो तीन चार, यहां देखोगे एक दो तीन, यहां देखोगे एक और दो। आप ऐसे स्ट्रक्चर का आप जब भी नेमिंग करने की बारी आएगी तो सबसे पहले आप नेमिंग करोगे। नेमिंग का मतलब क्या होता है? नंबरिंग करना। नेमिंग सॉरी नंबरिंग करना। पहले आप नंबरिंग करो। नंबरिंग करोगे तो देखोगे एक दो तीन चार, एक दो तीन, एक और तीन पर यहां पर है, यहां पे देखोगे एक और तीन पर, मतलब ये और ये स्ट्रक्चर जो हुआ वह एक जैसा हुआ, होगा कि नहीं होगा? ठीक है। उसी तरह से यहां देखोगे एक और दो, यहां और देखोगे एक और दो, इसका मतलब ये स्ट्रक्चर जो हुआ एक दूसरे के सिमिलर स्ट्रक्चर हुआ। तो आप लोकेशन पर ध्यान रखेंगे, क्योंकि कई बार बच्चों से यही गलतियां होती हैं, वो सिमिलरिटी को पहचान नहीं पाते और कहते हैं सर स्ट्रक्चर तो अलग हो गया, आपने तो यहां पे बताया था, ये तो स्ट्रक्चर ऐसा हो गया, नाम तो लिख ही नहीं पाए, गलती करके आ गए क्योंकि आपने पढ़ाया नहीं था। ठीक है ना। तो हम लोगों को ना बच्चे हवा में उड़ाने लगते हैं, सर जी आप ही तो नहीं पढ़ाए तो हम नहीं कर पाए, हाँ, सर जी के बच्चे तू भी तो कुछ पढ़ लिया कर, तो बात वही यहां पर आ जाती है। ठीक है। तो ये कहानी को, स्ट्रक्चर को मेंटेन करने के लिए अब आपको एक चीज सिखाना है। वो क्या सिखाना है? देखो एक और दो, एक दो जो है ना, एक और दो, इसको हम लोग कहते हैं ऑर्थो। ये ऑर्थो मतलब हड्डी वाला ऑर्थो नहीं, ठीक है, ऑर्थो मतलब एक इसका नेमिंग करते हैं वन टू, ठीक, इसे हम ऑर्थो बोलते हैं। और हम केमिस्ट्री और बायोलॉजी के बच्चे ना बड़ा शॉर्टकट यूज करते हैं, इसको हम लोग यूज करते हैं वो, ठीक है। तो ध्यान रखना वन टू, अब ये मैथ मत लगाना यहां पर कि वन टू का मतलब जीरो, ठीक है, आई बात समझ में ना। तो वन टू का मतलब ओ नहीं होता है, यहां वन टू का मतलब ऑर्थो है, ऑर्थो का मतलब होता है ओ, ठीक है। अब इसके बाद जहां वन टू के बाद अब आती है बारी वन थ्री की। कहीं वन थ्री नहीं बनाए हैं क्या? बनाए हैं, ये है आपका वन थ्री। देखो ओ के बाद, ठीक है, ओ, ओ के बाद आता है एम, इसको कहते हैं हम लोग मेटा, नॉट नेता, ठीक है। ये एम है, एन नहीं है, ये नहीं कि तुम नेता को बना देना वन थ्री, वो सब अलग होते हैं। ये होता है मेटा। तो वन थ्री जो होता है मेटा, इसे रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग एम से, ठीक है। One two ortho, one three meta और वन फोर ये है आपका एक चार, ठीक है। इसे कहते हैं हम लोग पैरा, इसे हम रिप्रेजेंट करते हैं पी से। One two ortho, one three meta और वन फोर पैरा, ठीक है। आई बात समझ में? नहीं समझ में आया? तो इस चीज को आपको याद रखना है, ऑर्थो मेटा पैरा, ये तीन बातें आपके दिमाग में सेट होनी चाहिए, सेट हो जाएगा। अब जैसे ऑर्थो मेटा पैरा की बारी आती है, अब अगर पूछा जाए कि ये तो आपका क्रिसोल था, तो इसीलिए इसको हम लोग कहते हैं ऑर्थो क्रिसोल। यहां देखो ना, ये जो क्रिसोल है वन टू है, तो इसको हम लोग कहेंगे ऑर्थो क्रिसोल, ठीक है। यहां देखोगे वन थ्री है, तो इसको हम लोग कह सकते हैं मेटा क्रिसोल, इसे कह सकते हैं हम लोग पैराक्रिसोल, ठीक। जो यहां फिनॉल है, यहां जो कैटिकॉल लिखे हैं ना, इसी को हम लोग लिख सकते हैं। देखो वन टू दो जगह पर है, इसे कह सकते हैं हम लोग ऑर्थोकैटिकॉल। आई बात समझ में? यही है ऑर्थो और ये फिनॉल, ऑर्थो और मेटा का कमाल। तो याद रखेंगे ऑर्थो मेटा का कमाल, ऑर्थो जब भी दिखाई देगा one two, one two ortho, one three meta और वन फोर पैरा, ठीक है। तो ऑर्थो और पैरा ये दो जो होते हैं ना, आपस में एक जैसा नेचर शो करते हैं, ध्यान रखना। ऑर्थो और पैरा ये जो होते हैं एक जैसे नेचर शो करते हैं, और मेटा जो होता है वो अलग होता है। याद करने का सिंपल तरीका याद रखना, ओपी, ओपी जो होते हैं वो एक साथ काम करते हैं, ओ के बाद पी आता है, तो जो नेचर ओ का होता है वही नेचर जो होता है पी का होता है। Good evening, good evening Akhilesh, बहुत दिन के बाद याद आया यार।
ठीक है, तो ऑर्थो और पैरा का जो नेचर होता है वह एक जैसे काम करता है और मेटा जो होता है वह अलग काम करता है। देखना अभी बताएंगे आगे, ऑर्थो और पैरा जो होता है वह प्लस आई इफेक्ट शो करेगा, मेटा कहेगा कहाँ है प्लस आई इफेक्ट हो, तेरे घर का ही हम पपौती समझ ले हुआ, जाने मर्जी तने करा लेबा। तो ऐसा नहीं होता। ऑर्थो कहेगा कि हम प्लस आई इफेक्ट करेंगे, पैरा कहेगा चलो यार हम भी प्लस आई, मेटा कहेगा ना माइनस आई इफेक्ट। तो आपको बताएंगे ये ऑर्थो मेटा जो पैरा जो होता है ना, बड़े गेम खेलते हैं। ऑर्थो कहेगा ठीक है यार चल मान लेते हैं, पैरा कहेगा कि ठीक है चलो तुम कहते हो हम भी मान लेते हैं, मेटा कहेगा ना हम थोड़े टेढ़े हैं, पता ही ना टेढ़े कितने खतरनाक होते हैं, वही बात इसके साथ भी होती है। ठीक है, अब इसके बाद आगे आते हैं। तो आपको यहां तक समझ में आ गया ऑर्थो मेटा पैरा के बाद। तो इस तरह के जब भी मेरे पास स्ट्रक्चर आएंगे, ये सारे स्ट्रक्चर जो होते हैं ना ऑर्थो मेटा पैरा वाला, ये आकर आपको कॉमन नाम देकर जाते हैं। ठीक है, क्योंकि हम आईयूपीएसी NOMENCLATURE में कभी भी ऑर्थो मेटा पैरा शब्द यूज नहीं करते हैं। ठीक है, अच्छा तो कि हमारे तरीके बड़ी अच्छा लगा था, नहीं हो नहीं सही है। ठीक है, अब आते हैं मुद्दे की बात पे। नहीं सही है यार, कोई भी तरीका तरीका होता है। अब यहां से मुद्दे की तरफ हम बढ़ते हैं। अब हम तुम लोग को देंगे कुछ स्ट्रक्चर। ठीक है, अब तुम लोग यहां तो मदारी देखने तो आए नहीं हो, क्या हम यहाँ नाच लगा रहे हैं, तुम लोग मदारी देख रहे हो। अब हम देखें, अभी तो हमसे सिखा दिए, अब हम तुमको देंगे कुछ स्ट्रक्चर और अब आपको लिखना होगा उसका नाम। ठीक है, अपना नाम नहीं लिखना है और अपने पड़ोसी का नाम नहीं लिखना है। ठीक है, कि हम तो क्या कहते हैं ख्वाबों में, ख्वाबों में बैठकर उसके नाम ही जपते रह गए, तो ऐसा स्ट्रक्चर नहीं है। ये स्ट्रक्चर जो है आपको अपना नाम नहीं लिखकर इस केमिस्ट्री के स्ट्रक्चर का नाम लिखना है। ठीक है ना, चलो आगे बढ़ते हैं। हम आपको कुछ स्ट्रक्चर देते हैं, जैसे मैं अगर मान लो इसका तुमको लिखना है कॉमन नाम। कॉमन नाम जानते हो ना? अरे ना ही हो होमवर्क, ना नहीं खाली होमवर्क होमवर्क। आप हाँ अपने होमवर्क कर लेना, लेकिन अपने कॉपी में तुरंत लिखते चलना। ठीक है, देंगे स्ट्रक्चर तुरंत कॉमन नाम, देंगे स्ट्रक्चर तुरंत कॉमन नाम। अरे मेरा इंटरनेट नहीं चल रहा है, ले इसको क्या हो गया, कौन सा बीमारी हो गया यार तुमको, चलो ससुर चल ही नहीं रहा है। अरे मिश्रा जी नमस्कार, और बताइए क्या हाल खबर है आपका। ठीक है, ये देखो ये स्ट्रक्चर हो गया OH, ध्यान रखिए OH फिनॉल है। ठीक है, अगर इसी स्ट्रक्चर में यहां पे OH के जगह पे यहां पे Br लिख दे, ठीक है, तो इसका बताओ कॉमन नाम क्या होगा। ध्यान रखेंगे कॉमन नाम लिखना है। ठीक है, आई बात समझ में? वाह, है ना, हाँ। ठीक। यहां अगर, अगर स्ट्रक्चर मान लो कि यहां पे हम OH दिए, ठीक, और यहां पे उठा के दे दिए NO2। बेटा कॉमन नाम, कॉमन नाम जानते हो ना, घर वालों का नाम। अब तुम्हारा नाम मत लिखना कि बाबू सोना चोना टोना पोना वाला नाम नहीं लिखना है, यहाँ पे डालते ही हो तुम लोग नाम, वो वाला नाम नहीं, कॉमन नाम डालना है जिसके नाम से सब कोई जाने, ठीक है। आई बात समझ में? फिर इसके बाद एक स्ट्रक्चर आपको देखते हैं, मान लो ये स्ट्रक्चर में यहां OH है और यहां पे NH2 दे दे, फिर ऐसे नाम कम, कम, कॉम्प्लेक्स का नेमिंग कैसे करेंगे, ठीक। तो इस तरह के स्ट्रक्चर, ये क्या है आपका एमीन है, ये आपका क्या है ब्रोमीन है, ये क्या है आपको नाइट्रो है, ठीक है ना। तो ये नाइट्रो है और ये स्ट्रक्चर क्या है फिनॉल है। देखो बेटा ये है आपका फिनॉल, ठीक है, ये क्या है आपका फिनॉल है। मेरा नाम पता नहीं तुमको मेरा नाम क्या है, कोई बात नहीं, ठीक है। ये है फिनॉल। अब इसके बाद इसके नाम क्या होगा, यहां है ब्रोमीन और यह है आपका फिनॉल, तो इसको लिख सकते हैं ब्रोमोफिनॉल। अब तुमको क्या करना है, ब्रोमोफिनॉल हो गया, मतलब हो गया क्या चीज, ऑर्थोब्रोमोफिनॉल, ठीक है। आई बात समझ में? यहाँ पे मिले ये क्या है आपको नाइट्रो है, तो नाम लिखना हो तो क्या लिखेंगे नाइट्रोफिनॉल, और एक दो तीन चार है तो चौथे के लिए क्या बोलते हैं हम पैरा, तो पैरा नाइट्रोफिनॉल लिख लेंगे। यह है आपका एमीन, इसको हम लोग बोलते हैं एमिनो। ये क्या है आपका एमिनो, तो इसको क्या लिखेंगे एक दो, यानी कि ऑर्थो एमिनोफिनॉल लिख लेंगे। तो किस तरह से हम स्ट्रक्चर का नेमिंग करते हैं ये आसानी से आप इसको समझ सकते हैं, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत, कोई दिक्कत है यहां तक? Thank you, thank you, thank you Mishra ji, thank you, thank you. आप जैसे लोगों का आशीर्वाद रहे तो टू के क्या कि दिन टू एम में भी चला जाएगा, बस आप अपने आशीर्वाद बनाए रखें, ठीक है। आई बात समझ में?
कोई दिक्कत नहीं है ना, बोर्ड एकदम साफ दिख रहा है ना? कोई दिक्कत हो तो तुरंत बताइएगा, क्योंकि हम उसकी नेटवर्क, चूंकि आप जानते ही हैं नेटवर्क की दिक्कत है थोड़ा सा, तो नेटवर्क चेंज कर लेंगे हम। अगर आपको ब्लर दिखे, कुछ भी दिखे, तुरंत कमेंट में लिखो। अगर मान लो ये तो हो गया बेसिक चीज है, अभी हम इसका, अभी हम आपको सिर्फ इसलिए बेसिक सिखा रहे हैं कि आप बेसिक पहले जान लो, फिर उसके बाद हम इसकी कॉमन नेम और आईयूपीएसी नेम में आते हैं। क्योंकि अगर मान लो कि कहीं पर स्ट्रक्चर हमें इस तरह का दे दे, क्योंकि फिनॉल में ज्यादातर हम लोग को दो ही तरह के स्ट्रक्चर जो होते हैं वह सीखने को मिलते हैं। हमें जो मार्केट में स्ट्रक्चर मिलते हैं वो दो तरह के जनरल स्ट्रक्चर मिलते हैं। वो स्ट्रक्चर होते कैसे हैं, कुछ दिख नहीं रहा, what is this, blur है? अगर ब्लर है तो बताइए, उसको हम सही करेंगे ना। क्लियर है, देखो उधर करिए क्लियर है, बाकी करें ब्लर है। हम्म, कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है। क्लियर तो है, चलो कोई बात नहीं। अब हम यहां आते हैं, अब स्ट्रक्चर देते हैं, फटाफट फटाफट काम करते हैं। देखो ये एक स्ट्रक्चर है, ठीक है, और यहां है सी एच थ्री और यहां है ओ एच। चलो ठीक है, एक एक करके हम समझते हैं। यहां है सी एच थ्री और यहां है ओ एच, यहां है आपका सी एच थ्री और यहां है ओ एच। ठीक है, तीन स्ट्रक्चर हम आपको दे दिए, क्लियर, ठीक है ना। अगर मान लो कि इस तरह का स्ट्रक्चर, एक OH यहां, एक OH यहां, दूसरा OH यहां, एक OH यहां, दूसरा OH यहां, और एक OH यहां और एक OH यहां। बेटा बेसिक सीखो, सब कुछ अच्छे से समझ में आएगा। आपके पास हमने दो कैटेगरी का स्ट्रक्चर बना दिया। सबसे पहले एक काम करो, इसका कॉमन नाम लिखो। आपको याद होगा कि अगर एक एल्किल ग्रुप, एक एल्किल ग्रुप अगर किसी एरोमेटिक रिंग के साथ जुड़ा है और उसके साथ एक OH ग्रुप जुड़ा है तो वह कहलाता है कैटिकॉल। ठीक है, कैटिकॉल कहलाता है। तो पहले स्ट्रक्चर तो हमको मिल गया कि ये एक कैटिकॉल है। क्या मिल गया कि सबसे पहले ये मिल गया कि ये हमारे पास एक कैटिकॉल है। तो सबसे पहली चीज आपको लिखना क्या है कि ये है आपका कैटिकॉल। ठीक है, अब कैटिकॉल में हम बात आ रही है कॉमन, किसका नाम, कॉमन नेम की बात आ रही है। ठीक है, आई बात समझ में? ये कैटिकॉल में बात आ गई किसकी, कॉमन नेम की। अब जैसे ही कॉमन नेम की कैटिकॉल की बात आती है तो उसके स्ट्रक्चर को अब हमें धीरे-धीरे आगे की तरफ डिस्क्राइब करना है। ठीक, अब ये डिस्क्रिप्शन कैसे होगा इसको समझते हैं। ये थोड़े से नेटवर्क जो है ना, यहाँ पे डायरेक्ट हम लोग यूज नहीं कर पाते हैं और यहाँ पे जो सिस्टम होती है वो विथ हेल्प ऑफ वीपीएन चलता है, इसीलिए थोड़ा सा यहाँ की डायरेक्ट काम हम लोग ना करने के वजह से ही हम लोग को थोड़ी सी इशू होती है। अब ठीक है, कभी भी दिक्कत है, क्लियर है सब? हाँ चलिए, अब क्या करते हैं कि यहाँ पे जो हम लोग कैटिकॉल की बात करते हैं, देखो हमने कहा कि यहाँ पे अगर देखो स्ट्रक्चर, अभी हम लोग जो भी बात करेंगे कॉमन नाम पे बात करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका वन टू, मतलब हो गया ऑर्थो कैटिकॉल, ये वन थ्री, तो ये हो गया आपका ऑर्थो के बाद मेटा कैटिकॉल, और इसके बाद हो गया ये पैरा कैटिकॉल, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे है आपका, ये है फिनॉल, और ये वन टू है, तो इसे हम लोग कहते हैं क्या भाई, अगर आपको लिखना हो तो हम लिख सकते हैं ना कि दो फिनॉल है, तीन फिनॉल है, कुछ गलत नहीं पढ़ा रहे हैं हम, कुछ तो गड़बड़ है, क्योंकि कैटिकॉल जो होता है वो डबल सी है, एक में क्रीसॉल है, एक में कैटिकॉल है। बेटा ये कैटिकॉल नहीं बल्कि ये है आपका क्रीसॉल और ये है आपका कैटिकॉल।
ठीक है, तो यहाँ पे जो है ये मिल गया आपका क्रीसॉल और ये हो गया आपका कैटिकॉल। ठीक है, तो कैटिकॉल और क्रीसॉल पे थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, कैटिकॉल और ये हो गया आपका क्रीसॉल। तो कैटिकॉल में और क्रीसॉल, क्रीसॉल जहाँ पर एक सी एच थ्री और एक ओ एच आ गया वो हो गया आपका क्रीसॉल, और ये एक जहाँ पर आपका दो ओ एच ग्रुप होता है उसी को हम लोग कहते हैं कैटिकॉल, सी एच ओ है। ठीक है, तो ये हो गया आपका ऑर्थोकैटिकॉल, ये हो गया आपका मेटाकैटिकॉल और ये हो गया आपका पैराकैटिकॉल। इसी तरह से यहाँ पे जब आप नेमिंग करोगे तो क्या हो जाएगा, ये आपका मेटाक्रीसॉल, ये हो गया आपका पैराक्रीसॉल। और जानकर आपको हैरानी होगी, एक चीज आपको बहुत अच्छे तरीके से हम बताएँ, ये जो मेरे पास ये जो एग्जाम में ये जो आपको दिख रहा है ना कैटिकॉल और क्रीसॉल, हमें कैटिकॉल और क्रीसॉल से पता नहीं मिश्रा जी आपको याद होगा कि नहीं, है कि नहीं, मिश्रा जी चले गए। ये हम लोग जब एमबीबीएस के एग्जाम दे रहे थे तो उसमें भी एक क्वेश्चन आया था हम लोग का कि कैटिकॉल का स्ट्रक्चर बनाए। हमारे एमबीबीएस के एग्जाम का क्वेश्चन है ये, कैटिकॉल का स्ट्रक्चर बनाना। ठीक है, तो याद रखेंगे कैटिकॉल और क्रिसॉल जो है ये बहुत, या आप ही लोग का केवल नहीं, या हम लोग के भी एग्जामों में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, क्योंकि हम लोग को भी जब आप मेडिकल कॉलेज में जाओगे तो वहाँ आपको एमबीबीएस के दौरान आप मेडिकल कॉलेज में आपको केमिस्ट्री पढ़नी पड़ती है। क्रिसॉल, कैटिकॉल, ये सब चीजें आपको हमेशा मिलेगा, फिनॉल, ग्लाइकॉल, ग्लिसरॉल, ये सब चीजें आपको पूरी मेडिकल कॉलेज के लाइफ में आपको मिलने वाला है, इतना जल्दी नहीं होता है। ठीक है, तो ये हो गया इसका कॉमन नाम। अब आती है बात इस स्ट्रक्चर का आईयूपीएसी नेमिंग कैसे करते हैं। देखो, आईयूपीएसी नेमिंग लिखने के दो तरीके होते हैं। आईयूपीएसी नेम लिखने के दो तरीके होते हैं, या तो उसको आप बेंजीन के साथ लिखो या तो उसका आप फिनॉल के साथ लिखो। ठीक है, आईयूपीएसी नेम लिखने के दो तरीके होते हैं, या तो आप बेंजीन के साथ लिखो या तो आप उसको फिनॉल के साथ लिखो, याद रखेंगे। ठीक है, पहले आपको बता दें कि जो हाइड्रोक्सी ग्रुप होता है वह नंबर एक पर होता है। ठीक है, और वहाँ से हम काउंटिंग की शुरुआत करेंगे। कहाँ से? जहाँ पर हाइड्रोक्सी ग्रुप होगा वहाँ से हम काउंटिंग की शुरुआत करेंगे। जैसे मैं अगर मान लो यहाँ पे है तो इसको देंगे एक नंबर और इसको देंगे दो नंबर, एक दो तीन, एक दो तीन चार। ठीक है, अब इसकी नेमिंग करते समय हम दो बात पर ध्यान देंगे। वो दो बात क्या क्या है, यहाँ जो है वन टू, यहाँ one two three, one two three four, इसके दो नेम, या तो आप इस स्ट्रक्चर को दो भाग में डिवाइड कर लो। ठीक है, ऐसे स्ट्रक्चर है, आप इसको सीधा फिनॉल कह दो और इसको लगा दो मेथिल ग्रुप। तो कितने नंबर पर है? दूसरे नंबर पर, तो टू मेथिल फिनॉल।
ये है इसका पहला आईयूपीएसी नेम, ठीक है, टू मेथिल फिनॉल, इसका पहला आईयूपीएसी नेम है ये। क्लियर? कोई दिक्कत यहां तक? क्लियर है सब कुछ? टू मेथिल फिनॉल, ये इसका पहला आईयूपीएसी नेम हो गया। इसी का दूसरा आईयूपीएसी नेम क्या हो सकता है इन टर्म ऑफ बेंजीन? ठीक है, इन टर्म ऑफ बेंजीन अगर इसका नाम लिखना हो तो कैसे लिखेंगे? ठीक है, तो एक तरफ हमारे पास क्या है मिथाइल, और दूसरी तरफ क्या है हमारे पास हाइड्रोक्सी ग्रुप। तो आप यहां नेमिंग करेंगे कहां मेथिल ग्रुप है, तो टू मेथिल, जहां पे आपका मेथिल है उसको आप मेथिल लगाओ, तो टू मेथिल। एक नंबर पर है हाइड्रोक्सी, तो वन हाइड्रोक्सी, और स्ट्रक्चर क्या है आपका बेंजीन। समझ में आया हमने क्या किया? स्ट्रक्चर को मैंने दो भागों में क्लासिफाई किया। इसमें क्या किया कि मैंने इसे पहले लिखा और इसे लिखा, तो हमने लिखा मेथिल और इसके बाद लिखा फिनॉल, पहले काम किया। दूसरे में क्या किया कि ये जो स्ट्रक्चर था यहां पे सी एच थ्री और यहां पे ओ एच, इसको भी काट के अलग कर दिया। ठीक है, जब काट काट के अलग करेंगे तो ये हो गया आपका बेंजीन, ये हो गया आपका हाइड्रोक्सी और ये हो गया आपका मेथिल। तो इसके तीन स्ट्रक्चर अलग अलग बट गए। ठीक है, तो इसीलिए हम एक नंबर उसके बाद स्ट्रक्चर में। तो एक दिन हमसे एक बच्चा पूछा, गुरुजी, बच्चा बड़ा प्यार से हमसे क्वेश्चन पूछा, गुरुजी ने कहा बोला ये मेथिल पहले हाइड्रोक्सी बाद में, नहीं पल्ले पड़ा, मेथिल पहले हाइड्रोक्सी बाद में, जबकि अकॉर्डिंग टू रूल मेथिल को बाद में आना चाहिए, हाइड्रोक्सी को पहले आना चाहिए, क्योंकि अल्फाबेट में एच जो होता है वो पहले आता है, एम जो होता है वो बाद में आता है। कुछ तो गड़बड़ है ना।
तो यहाँ पे गड़बड़ इसीलिए है कि हाइड्रोक्सी जो होता है वह एक किस रूप में काम करता है, एक प्राइमरी सफिक्स के रूप में आता है, और मेथिल जो होता है वह एज ए प्रीफिक्स के रूप में काम करता है। बच्चा बोला ना, हमने पढ़ा है कि प्रीफिक्स भी हाइड्रोक्सी होता है, आपने हाइड्रोक्सी को पहले क्यों लाया? हमने कहा कि हाइड्रोक्सी को पहले इसलिए लेकर आया क्योंकि हाइड्रोक्सी वहां पर एज ए फंक्शनल ग्रुप काम करता है। तो फिर कहा मेथिल क्या करता है वहां? हमने मेथिल एज ए सब्स्टिट्यूट काम करता है। तो कहा हाइड्रोक्सी ग्रुप क्यों नहीं सब्स्टिट्यूट काम करता है? क्योंकि आप नेमिंग में तो बेंजीन नाम दिए हैं, और बेंजीन कब नाम देते हैं? जब उसमें डबल बॉन्ड होता है, ई एंड ई होता है। ये सब क्वेश्चन तुम लोग को पूछना चाहिए, क्वेश्चन हम पूछ रहे हैं अपने आप से। सोचो कितने अच्छे विद्यार्थी हैं, टीचर भी खुद से क्वेश्चन उत्पन्न कर रहा है। बच्चों के अंदर दिमाग में तो क्वेश्चन आता नहीं है, बच्चे तो बस मस्ती में आ गुरुजी पढ़ा दो, सुनत रहा, मजा लेते रहा। तो यहाँ पे आपको खुद से क्वेश्चन करना है। तो याद रखेंगे बेंजीन जो हम लोग पढ़ते हैं वो ठीक है, कॉमन आईयूपीएसी नेम में आता है, पर बेंजीन कोई आईयूपीएसी नेम का स्ट्रक्चर वहां पर अगर हमें लिखना होता तो हाइड्रोक्सी जो होता है एज ए सब्स्टिट्यूट में आता है और वह एक फंक्शनल ग्रुप के तरह काम करता है। इसीलिए इन्हीं कंफ्यूजन को दूर करने के लिए इस तरह के जो कंफ्यूजन क्रिएट करने वाले बच्चे होते हैं जो हमेशा क्वेश्चन लेकर खड़े रहते हैं, गुरुजी गलती करे नहीं कि उनके ऊपर चढ़ बैठे, तो ऐसे क्वेश्चंस को बच्चे से खत्म करने के लिए ही नया रूल आया जिसके कहा गया फिनॉल। यहां पे टू मेथिल फिनॉल कोई क्वेश्चन नहीं। यहां हाइड्रोक्सी को क्यों लेकर आया गया? क्योंकि हाइड्रोक्सी एक क्या करता है, एक सपोर्टिंग फंक्शनल ग्रुप के रूप में काम करता है। आई बात समझ में? क्योंकि वहां पे जनरल जो हम लोग ओएच पढ़ते हैं वो ऑक्सी ग्रुप है, ठीक है। तो ऑक्सी ग्रुप को लेकर हम वहां पे पढ़ते हैं, हमने करते हैं ना कि H two S O four, H two S O, H two S two O seven और H two S two O, sorry, एक स्ट्रक्चर पढ़े होंगे आप, H two S two O seven और H two S two O eight. आप दो स्ट्रक्चर पढ़े होंगे और कहते हैं कि इसमें सल्फर का ऑक्सीडेशन नंबर बताओ। कहते हैं वाह गुरुजी एकदम पक्का है, सात दूनी चौदह, चौदह में से दो गया, कितना बचा बारह, अब बारह बटा दो माना कि प्लस छह। हम कहते वाह बहुत सही। हम कहेंगे यहां पे सल्फर का निकालोगे तो कहा आठ दूना का सोलह, और सोलह में से दो गया, गया तो कितना हो गया चौदह, और चौदह बटा दो मतलब प्लस सात, मतलब यहां पे प्लस सात, यहां पर प्लस छह।
हम के बहुत तेज बच्चे हो यार तुम, यहाँ पे प्लस छह और यहाँ पे प्लस सात का है, बिल्कुल सही। हम कहें बेटा अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दिया, और ये क्वेश्चन एग्जामों में कम से कम दसों बार पूछा गया होगा कि H two S two O eight में सल्फर का ऑक्सीडेशन नंबर बताओ कितना होता है, और पहला ही ऑप्शन होता है प्लस सेवन। और हम लोग सीखे क्या रहते हैं, ऑक्सीजन लेता है माइनस टू, हाइड्रोजन लेता है प्लस वन, आठ दूना का सोलह माइनस सोलह और प्लस दो माइनस कितना चौदह, चौदह जाएगा उधर हो जाएगा प्लस चौदह, चौदह बट्टा दो प्लस सात, मिल गया आंसर प्लस सात। अरे सर जी पता है आपको क्वेश्चन भी ऐसा पूछा था, ऐसा बच्चों की इंप्रेशन कैसी आती है आपको बता रहे हैं, जब एग्जामिनेशन से बच्चे निकलते हैं, आपको पता है सर क्वेश्चन ऐसा पूछा था ना कि बस मतलब एग्जामिनर लग रहा था तब नींद में था। बताइए H two S two O eight ऐसा कोई क्वेश्चन पूछता है? इस तरह के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हम पूछे बेटा आंसर क्या लगा कर आए हो? सर प्लस सेवन। अब इसमें भी कोई गलत कर सकता है क्या? क्या सर आप भी क्या मजाक कर रहे हैं? फिर हम लोग कहते हैं जाए बकलोल, जिंदगी भर बुरबक्के रह जाओगे तो, क्योंकि एग्जामिनर को ये पता रहता है, एग्जामिनर को ये बात पता रहता है कि आपको कितना आता है, क्योंकि यहां जो होता है स्ट्रक्चर में होता है पेरोक्साइड बॉन्ड और यहां होता है नॉर्मल बॉन्ड। भाई एग्जामिनर तो एग्जामिनर होता है, कहते हैं ना जहां आपकी सोच खत्म होती है वहां एग्जामिनर की सोच शुरू होती है, उसमें हम लोग भी आते हैं। आप जब इसका स्ट्रक्चर बनाते हो H two S O four का, तो क्या होता है, H two S two O seven का स्ट्रक्चर बनाते हो तो ये सल्फर है, ठीक है, यहां पे ऑक्सीजन होता है, यहां पे ऑक्सीजन है, और यहां पे क्या है आपका एक एच ओ एच यहां हो गया, एक ओ एच यहां हो गया, एक दो तीन चार पांच छह, ये हो गया आपका सात। अब आप क्वेश्चन आता है कि कितना है, एच टू ही है, तो आप हटा दो यहां से, एक देख लो, एक दो तीन चार पांच छह सात, ये है आपका H two S two O seven. यहां तो आप बड़े मजे से बना लेते हो स्ट्रक्चर, फटाफट फटाफट प्रोडक्ट बनाते हो, मजेदार तुम फेंक देते हो। यहां कहते हो सर एकदम मजा आ गया, minus two minus two minus one minus two minus one minus two, दो दो चार, यहां आ गया माइनस टू, बना लिया फटाक से सर, मजा आ गया फटाफट, माइनस दो तीन और तीन दो पांच, पांच एक छह, बन गया स्ट्रक्चर फटाक से स्ट्रक्चर। हमने कि बेटा अगर S two S two H two S two O eight जब आता है ना तो वो अपना स्ट्रक्चर बदल लेता है और ये स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का हो जाता है।
और यहां बन जाता है क्या चीज, इसे कहते हैं हम लोग पर ऑक्साइड बॉन्ड। और जब परऑक्साइड बॉन्ड आता है ना, तो ये जो कहानी होती है वो बदल जाती है और स्टोरी बदल जाता है। दो, दो चार और दो छह जो सात यहां जो सॉरी माइनस वन, ठीक है, और यहां भी सल्फर जो होता है वो प्लस सिक्स पे काम करता है। तो इसीलिए हम कहे कि बेटा थोड़ी सी दिमाग लगा के एग्जाम में बैठना कि H two S two O seven और H two S two O eight हर जगह फॉर्मूला काम नहीं करता है, हर जगह रूल काम नहीं करता है, क्योंकि केमिस्ट्री होता ही एक्सेप्शन सब्जेक्ट। अगर केमिस्ट्री का रिएक्शन हर किसी से आसान हो जाता तो लोगों की जिंदगी कितना खुशहाल नहीं हो जाता। जिंदगी में लोगों की केमिस्ट्री अच्छी नहीं रहती, यहाँ की केमिस्ट्री कैसे अच्छी रहेगी, ठीक है। तो इसलिए स्ट्रक्चर को आपको गौर से देखना है, इसलिए स्ट्रक्चर को भी ध्यान से देखना है कि स्ट्रक्चर कह क्या रहा है और उसका बनना क्या रहा है। इसी सारे कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इस फिनॉल का यूज करते हैं। इस तरह से यहां पर भी अगर आपको मिल जाए दो, दो ओएच ग्रुप हो और इसका आपको आईयूपीएसी नाम लिखने के लिए पूछ दे तो क्या करोगे आप? कुछ नहीं करोगे। क्या करोगे, यहाँ पे डाईहाइड्रोक्सीफिनॉल, या आप क्या लिखोगे, यहाँ पे डाईहाइड्रोक्सीफिनॉल, यहाँ डाईहाइड्रोक्सीफिनॉल, डाईहाइड्रोक्सीफिनॉल, तीन ओएच होगा ट्राईहाइड्रोक्सीफिनॉल। अगर मान लो कि हमें बेंजीन के टर्म में लिखना हो, भाई इसका नाम क्या है आपका, डाई हाइड्रोक्सीफिनॉल, ठीक है। अगर इसको बेंजीन के टर्म में लिखना हो तो सीधा आप कुछ मत करना, यहां आप लोकेशन दिखा दो वन टू थ्री, तो वन थ्री डाई हाइड्रोक्सी, या तो आप फिनॉल लिख दो या इसको यहां पर आप बेंजीन लिख दो। आई बात समझ में? केमिस्ट्री अपने नाम से ही फेमस है। जब पहली बार जब हम केमिस्ट्री का स्पेलिंग लिखना शुरू करते हैं, जब नाइन टेंथ में होते हैं, तो C H E M I S T R Y, आधे लोग को तो केमिस्ट्री के स्पेलिंग ही नहीं पता रहती है, और कुछ लोग, आधे लोग इसको केमिस्ट्री पढ़ भी लेते हैं तो आधे लोग सीधे कहते हैं केमिस्ट्री, तो सी एच को लोग च पढ़ डालते हैं। तो ये खुद ही अपने आप में ही नाम है साइकोलॉजी, देखते हो ना। तो जिस तरह से साइकोलॉजी को लोग पी साइलेंट कर देते हैं, उस तरह से केमिस्ट्री भी है, पढ़ लिखाता ही खुद अपने नाम को ही कंफ्यूज करके रखता है। तो सोच लो इसकी सिलेबस कितनी कंफ्यूजन होगी, आगे क्या बताना है, ठीक है। तो इस तरह से स्ट्रक्चर का आप आईयूपीएसी नाम लिख लोगे और इस तरह से स्ट्रक्चर का आप केमिकल नाम भी आसानी से क्या कर सकते हो, लिख सकते हो, है कि नहीं। चलो अब फटाफट हम क्या करते हैं, आपको कुछ है आपको नेमिंग देते हैं और आपको घर से करना रहेगा।
ठीक है, क्योंकि समय बहुत ज्यादा हो गया है, समय बहुत फटाफट निकल रहा है, तो चलो अब फटाफट होमवर्क लिख लो और घर पे बैठ के स्ट्रक्चर का आप नेमिंग करके और नीचे कमेंट बॉक्स में कंप्लीट होते ही कमेंट बॉक्स में आप हमें नेमिंग बताना, इस स्ट्रक्चर का ये नाम है। घर बैठ के दाल पूरी मत खाने लगना। मम्मी से बोले मम्मी देखो क्लास करके आए एक घंटा, अब कुछ खिला दो, भूख लगी है बहुत तेज। ठीक है, चलो स्ट्रक्चर देते हैं, ये ले लो, यहाँ OH ले लो, यहाँ NO2 ले लो, यहाँ पर भी NO2, डाइनाइट्रो लिख दिया, ठीक है ना, वन टू थ्री फोर साइज, या OH, ये हुआ NO2, यहाँ ले लो NO2, एक स्ट्रक्चर ये भी ले लो, ये हुआ OH, यहाँ NO2, यहाँ हुआ NO2, यहाँ हुआ NO2। ठीक है, चलेगा? थोड़ा सा अच्छा बना दें, कहोगे कि क्या स्ट्रक्चर भी आप भाड़ दिए। चलो एक ले लो अल्डिहाइड लेकर, ये OH, ये हो गया CHO। ठीक है, ये है आपका, ध्यान रखेंगे। अब एक बड़ा इंपॉर्टेंट बात आ गई, अच्छा चलो इसको सिखा देते हैं।
जितना OH वाला है, ठीक है, हाँ आप लोगों को करना है, जितना OH वाला स्ट्रक्चर है आपको लिखना है। हम थोड़ा सा इसका केवल हम कुछ चीजें आपको बताना चाह रहे हैं कि देखो जरूरी अगर OH ग्रुप क्या होता है ना कि जब हम आगे IUPAC NOMENCLATURE पढ़ते हैं तो वहां एक चीज हम सीखते हैं कि अगर दिए गए स्ट्रक्चर में अगर फंक्शनल ग्रुप में भी अगर मजबूत आ गया, ध्यान रखेंगे, फंक्शनल ग्रुप में भी अगर मजबूत ग्रुप आ गया तो पुराना ग्रुप जो होता है वह एज ए सब्स्टिट्यूट के रूप में काम करने लगता है। ठीक है, ये दुनिया में हर जगह होता है। जब बड़े टीचर आते हैं तो छोटे टीचर की पावर कम हो जाती है, जब सबसे बड़े टीचर आते हैं तो उससे बड़े टीचर की पावर कम हो जाती है। इसी तरह से हर जरूरी नहीं है कि हर जगह यहां पे हर जगह एक ही स्ट्रक्चर मजबूत हो। देखो यहां नाइट्रो है और यहां हाइड्रोक्सी है, तो नाइट्रो जो होगा ये सब्स्टिट्यूट के रूप में काम करेगा और हाइड्रोक्सी जो होगा वो फंक्शनल ग्रुप की तरह काम करेगा। लेकिन यहां देखोगे दो दो फंक्शनल ग्रुप है, ये अल्डिहाइड है और यहां अल्कोहल है, तो अल्डिहाइड जो होगा वह मजबूत हो गया तो ये as a main functional group के रूप में काम करेगा और ये जो होगा एज ए सब्स्टिट्यूट के रूप में काम करेगा। हम इसीलिए इस स्ट्रक्चर को बनाए। अब ऐसे कंडीशन में जो आप नेमिंग करोगे, अभी तक हम देते थे इसको एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, क्योंकि ये एक फंक्शनल ग्रुप था। लेकिन यहां देखोगे तो ये भी एक फंक्शनल ग्रुप है और ये भी एक फंक्शनल ग्रुप है। ये अल्डिहाइड है और ये कार्बोक्सिल, सॉरी ये अल्डिहाइड और ये अल्कोहल है, यानी फिनॉल है। तो ये अल्डिहाइड ग्रुप है, ये अल्कोहल ग्रुप है, तो अल्डिहाइड is मजबूत then alcohol, aldehyde is मजबूत then alcohol. तो इसीलिए अब इसको एक नंबर देंगे और इसको दो नंबर देंगे। समझ में आया? इसी स्ट्रक्चर में कुछ ऐसा होता, OH, यहां पे CHO और यहां पे C double O H, तो कार्बोक्सिलिक is मजबूत then aldehyde, then मजबूत then carboxylic, तो इसको एक नंबर, इसको दो नंबर, इसको तीन नंबर, इसको याद रखेंगे, क्योंकि नेमिंग करते समय हमें इन छोटी-छोटी बातों पे ध्यान रखने हैं। हमेशा ये रट के नहीं बैठ जाएंगे कि OH को एक नंबर देंगे। दिए गए स्ट्रक्चर के फंक्शनल ग्रुप के अकॉर्डिंग जब हम ऑर्डर सजाते हैं उसको हम एक नंबर देंगे, जो सबसे टॉप में आएगा, जो सबसे मजबूत होगा वो एक नंबर होगा, वो एज ए फंक्शनल ग्रुप के रूप में काम करे, वो एज, एज ए सफिक्स के रूप में काम करेगा, लेकिन बाकी जो होंगे वो एज ए प्रीफिक्स के रूप में काम करेंगे। ये बात को हमेशा याद रखना, ठीक है ना। अब यहां पर देखोगे ये क्या हो गया, एक नंबर, ये हो गया दो नंबर, ये क्या है, कीटोन है, तो इसको हम एक नंबर और इसको देंगे दो नंबर, तीन नंबर और चार नंबर। तो इस तरह के स्ट्रक्चर आपको याद रखना है, ठीक है। तो इसका अगर नाम लिखेंगे तो देखो चार नंबर पर है हाइड्रोक्सी, तो क्या हो जाएगा इसका फोर हाइड्रोक्सी, और ये एसिटाइल है, एसीटेट का है, दो कार्बन है तो एसीटेट कहलाता है, तो एसीटेटो, एसीटेटोफिनॉल, तो आपको इस तरह से नाम इसको रखना होगा, ठीक है। तो ये आपका एसिटेटो फिनॉल नहीं, ध्यान रखेंगे यहाँ फिनॉल नहीं, क्योंकि ये कीटोन है, तो कीटोन यहाँ पे नाम चेंज हो गया, ये हो गया फिनोन। पढ़ा तो रहे थे अल्कोहल, माहौल बिगाड़ दिए ना, ये हो गया कीटोन। हमने पहले भी कहा कि आईयूपीएसी NOMENCLATURE जो मजबूत ग्रुप होता है उसके आधार पर होता है। अभी तक ये फिनॉल क्यों था, इसका नाम लिखोगे टू नाइट्रो फिनॉल या two three di nitro one hydroxy phenol या वन हाइड्रोक्सी बेंजीन। ये फिनॉल क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि यहां पर OH ग्रुप मजबूत है। यहां पर हमने कीटोन क्यों लिखा? क्योंकि ये कीटोन ग्रुप है, कीटोन ग्रुप मजबूत है। जो मजबूत होगा वो आईयूपीएसी में पार्टिसिपेट कर जाएगा। यहीं पर इसको लिखोगे तो क्या लिखोगे? टू हाइड्रोक्सी, और ध्यान रखेंगे ये है आपका बेंजीन, क्या है ये? बेंजीन है। तो ये स्ट्रक्चर हो गया आपका बेंजोइक एसिड। क्यों ओइक एसिड? क्योंकि ये कार्बोक्सिलिक एसिड है। आई बात समझ में? इस तरह से ये क्या है आपके पास? अल्डिहाइड है। और जब अल्डिहाइड होगा तो अल्डिहाइड जब आता है तो उसे कहते हैं हम लोग बेंजल्डिहाइड। एक स्ट्रक्चर होता तो बेंजल्डिहाइड, दो होता तो एसिटल्डिहाइड, थ्री तीन होता तो क्या होता है? इस तरह से हम स्ट्रक्चर को आगे बढ़ाएंगे तो क्या हो जाएगा पर टू हाइड्रोक्सी बेंजल, सॉरी हाँ बेंजीन के साथ अल्डिहाइड है तो उसे क्या बोलेंगे हम लोग? बेंजल्डिहाइड। अगर यहीं पर C H three C H two O H होता तो उसको लिखते हम लोग एसिटल्डिहाइड। आई बात समझ में? तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। और बाकी इस जो स्ट्रक्चर है इसका आपको आईयूपीएसी नाम लिखना है। हम इसका फटाफट आपको, ठीक है। तो अब जो इस स्ट्रक्चर मिला, अब ये जो इसका हम लोग एक कॉमन नाम सीखना होता है, इसको हम लोग कहते हैं सैलिसिलल्डिहाइड, सैलिसिलल्डिहाइड, इसको हम लोग कहते हैं सैलिसिलल्डिहाइड। आप इसका थोड़ा सा कॉमन नाम याद रखिएगा, ठीक है। और को, इसको हम लोग कहते हैं salicylic salicylic acid, salicylic acid. इसका कॉमन नाम आप थोड़ा सा याद रखिएगा क्योंकि कॉमन नेम हम लोग को ज्यादातर पूछा जाता है, ठीक है। सर आपका पढ़ाई वर्ड्स क्लियर नहीं है, what is this?
ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे जब OH ग्रुप होता है तो हम सिर्फ स्ट्रक्चर इसलिए लिखे हैं क्योंकि ताकि आपको क्या हो कि इसका कुछ हम कॉमन नाम बता दें। तो ये क्या है आपका कैटिकॉल, ठीक है। जब दो OH अलग आता है तो उसको हम लोग कहते हैं रिसो रिसोकैरिनॉल, ये है आपका रिसोकैरिनॉल। जब OH वन थ्री पर आता है तो इसको हम लोग कहते हैं क्यूनॉल, क्यूनॉल मार्क कर लेना बेटा, सबसे इंपॉर्टेंट पूछा जाता है ये, इसे कहते हैं हम लोग क्यूनॉल, ठीक है। अगर वन टू थ्री हमने पहले भी कहा था, इसको हम लोग कहते हैं पैरागैलोल, इसको हम लोग कहते हैं पायरो, पायरोगैलोल, ठीक है। ये इसका कॉमन नाम है क्योंकि ये एग्जामों में कई बार कॉमन नाम से पूछा गया है, ठीक है। इसको हम लोग कहते हैं हाइड्रोक्सी क्यूनॉल, ठीक है। और जब तीन स्ट्रक्चर आपस में मिलता है तो हम लोग कहते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं फाइलो शायद, इसको हम लोग कहते हैं शायद, हाँ, फ्लोरोग्लूकिनॉल, फ्लोरो ग्लू, fluoro F O L O R O, fluoro glucinol, हम लोग भी नाम भूल जाते हैं, ठीक है। तो ये है इसका आज की कहानी। तो इसको आप दिए गए स्ट्रक्चर को आपको जो जो मैंने कॉमन नाम लिखा है इसका आपको आईयूपीएसी नाम लिखना है और बाकी चीजें इसको ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। अब हम कल मिलेंगे तो इसके फिजिकल को थोड़ा सा इसको हम पहले इसकी प्रिपरेशन मेथड सिखाएँगे और फिर हम आएँगे फिजिकल प्रॉपर्टी के लिए, ठीक है। चलिए आज इतना ही, थैंक यू सो मच।